Good morning friends, welcome to Utsav classes. अपन आज साइंस का टॉपिक पढ़ेंगे। कल अपनों ने बात की थी नेफ्रॉन की और उसी क्लास को कंटिन्यू रखते हुए अपन आगे बात करते हैं। साइंस का एक टॉपिक है, जैसे कि सेल्स, कई सेल्स से मिलकर टिश्यू बनते हैं और कई टिश्यू से मिलकर ऑर्गन बनते हैं, कई कोशिकाओं से मिलकर ऊतक बनते हैं और ऊतक से मिलकर अंग बनते हैं और अंगों से मिलकर एक अंग तंत्र बनता है, ऑर्गन सिस्टम बनता है। तो उसी प्रकार ह्यूमन बॉडी में कई ऑर्गन तंत्र, ऑर्गन सिस्टम पाए जाते हैं और उसी में से एक ऑर्गन सिस्टम होता है डाइजेस्टिव ऑर्गन सिस्टम। तो अपन इस डाइजेस्टिव ऑर्गन सिस्टम में भी कई अंग होते हैं, तो अपन उन्हीं पर बात करते हैं। तो ये ह्यूमन बॉडी का ही एक ऑर्गन सिस्टम है Digestive system. Digestive system में क्या होता है कि ये अपन जो भी भोजन करते हैं उसे पचाने का काम करता है। तो सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं कि Digestive system होता क्या है। पाचन तंत्र, पाचन तंत्र जो होता है ये ठोस, जटिल तथा बड़े-बड़े अघुलनशील पदार्थों को छोटे, तरल, सरल व घुलनशील पदार्थों में तोड़ने का काम करता है। तो ये हो गई डेफिनेशन Digestive system की। और अपन उसके बाद आगे बात करते हैं Digestive system के बारे में। तो ये ह्यूमन बॉडी का Digestive system जो है ये दो पार्ट में बंटा हुआ रहता है। ये एक तो रहता है एलिमेंट्री कैनाल और दूसरा रहता है डाइजेस्टिव ग्लैंड। दो पार्ट होते हैं इसके, सहायक ग्रंथियाँ और एक होती है आहार नाल, एलिमेंट्री कैनाल जिसे अपन आहार नाल कहते हैं। तो अपन सबसे पहले आहार नाल के कितने पार्ट होते हैं उनकी बात करते हैं। तो आहार नाल में सबसे पहले बात करते हैं अपन माउथ कैविटी, यानी कि माउथ कैविटी से लेकर और एनस तक का भाग जो होता है इसे अपन एलिमेंट्री कैनाल कहते हैं, आहार नाल। तो ये माउथ कैविटी की बात करते हैं तो माउथ कैविटी में टीथ, टंग और सेलाइवरी ग्लैंड प्रेजेंट होते हैं, यानी कि दांत, जीभ और लार ग्रंथियाँ जो रहती है वो उपस्थित रहती है मुख गुहा में। और जैसे ही भोजन मुख गुहा में आता है तो उसके बाद वो फूड पाइप यानी कि इसोफेगस, उसका सेकंड पार्ट होता है इसोफेगस। ये रह गया इसोफेगस, यानी कि ग्रास नली बोलते हैं इसको हिंदी में, ग्रास नली। और कभी-कभी ये एग्जाम में पूछा जाता है, फूड पाइप के नाम से भी पूछा जाता है। तो भोजन मुख गुहा से होता हुआ मुख गुहा से आता है फूड पाइप में और फूड पाइप में होता हुआ कहाँ आता है? स्टमक में आता है। तो इस इसोफेगस यानी ग्रास नली जिसे अपन फूड पाइप कहते हैं, इसका काम यही होता है कि माउथ कैविटी से भोजन को स्टमक तक लाना, आमाशय तक लाना। और एग्जाम, competitive exam में कई बार इसकी लंबाई पूछी जाती है। तो इसकी लंबाई कितनी होती है इसोफेगस की यानी कि ग्रास नली की? 25, 25 सेंटीमीटर। और इसके थर्ड पार्ट आता है इसमें, इसकी बात करते हैं स्टमक यानी कि आमाशय। तो इसका आकार कैसा होता है? इसका जो शेप होता है स्टमक का वो जे का शेप होता है, जे के शेप का होता है। और इसमें स्टमक में जो भोजन रुकता है वो रुकता है 4 से 5 घंटे तक भोजन रुकता है आमाशय में। और उसके बाद बात करते हैं कि स्टमक में होता हुआ भोजन कहाँ जाता है, तो वो जाता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। क्या जाता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। और कई बार ये क्वेश्चन पूछा गया है कि स्मॉल इंटेस्टाइन की लंबाई कितनी होती है, तो वो होती है छः से, अ, सिक्स से सेवन पॉइंट फाइव मीटर। और उसके बाद आगे बात करते हैं कि स्मॉल इंटेस्टाइन के भी दो पार्ट होते हैं, ये भी पूछा जाता है। इसके दो पार्ट होते हैं, एक होता है ड्यूओडिनम और एक होता है इलियम। स्मॉल इंटेस्टाइन के पार्ट है ड्यूओडिनम और इलियम। स्मॉल इंटेस्टाइन यानी कि छोटी आंत। बात करते हैं अपन सिक्कम की, उसके बाद भोजन फूड कहाँ आता है? सिक्कम में आता है। और सिक्कम के बाद कहाँ पे आता है? लार्ज इंटेस्टाइन में। लार्ज इंटेस्टाइन इसके भी, इसकी लंबाई कितनी होती है ये एग्जाम में पूछा जाता है, 1.5 मीटर। और इसके भी दो पार्ट होते हैं, एक होता है कोलन और एक होता है रेक्टम। और लार्ज इंटेस्टाइन के बाद बात करते हैं अपन, इस थोड़ा डायग्राम को देख लेते हैं कि कौन सा पार्ट कहाँ पे है। तो सबसे पहले alimentary canal, alimentary canal mouth से शुरू होती है और एनस पे ख़त्म होती है। सबसे पहले फूड जो अपन लेते हैं भोजन, वो कहाँ माउथ से कहाँ जाता है? इसोफेगस में, फूड पाइप में जाता है। और फूड पाइप की लंबाई कितनी होती है? 25 सेंटीमीटर। फूड पाइप से होता हुआ भोजन स्टमक में आता है और स्टमक में आने के बाद 4 से 5 घंटे यहाँ पे रुकता है और उसके बाद कहाँ जाता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में। और उसके बाद लार्ज इंटेस्टाइन में इसकी लंबाई कितनी है? 1.7 मीटर, ये मीटर में है। और उसके बाद ये पार्ट है लास्ट वाला एनस। आपको वीडियो पसंद आया तो like, share और subscribe जरूर करें। Thank you for watching.